राम नाम श्रेष्ठ है या शिव नाम श्रेष्ठ है? मित्रों, राम नाम और शिव नाम नाम होने की वजह से ये सबसे ऊपर है। सारे मंत्र इन नामों के आगे कुछ भी नहीं है। राम नाम अद्वितीय नाम है। राम नाम सारे महामंत्र और मंत्रों का आदि है। शिव नाम भी बहुत पावरफुल है, पर इसे कोई नहीं जपता। हरि भक्तों के लिए सबसे बड़ा वरदान है राम नाम। शिव नाम ओम नमः शिवाय मंत्र से भी श्रेष्ठ है और शिव नाम शिव भक्तों के लिए वरदान है। आज राम नाम और शिव नाम में अंतर क्या है ये जानेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। मित्रों, राम नाम मिलना बहुत रेयर है। जो बहुत ज्यादा पुण्यात्मा होती है सिर्फ उसे ही राम नाम मिलता है। शिव नाम सारे शिव भक्तों के लिए अवेलेबल है, पर इसे कोई जपता ही नहीं है। 90% शिव भक्त शिव नाम के बारे में कुछ नहीं जानते। ये सबसे बड़ा आश्चर्य है। ओम नमः शिवाय मंत्र से भी करोड़ों गुना श्रेष्ठ है शिव नाम। एक शिव नाम 1000 ओम नमः शिवाय मंत्र के बराबर है। इतनी महिमा में ये नाम होकर भी कोई शिव भक्त इसे नहीं जपता। राम नाम सिर्फ एक बार जपने से माया देवी अंदर से घबराने लगती है और शिव नाम जपने से भी ऐसा ही होता है। राम नाम सारे विकारों को, पापों को नष्ट करके साधक को समाधि के योग्य बनाता है। शिव नाम भी विकारों को और पापों को नष्ट करके साधक को समाधि प्राप्त कराता है। राम नाम श्री राम जी का नाम अवतार है, वैसे ही शिव नाम भी शिव जी का नाम अवतार है। राम नाम मूल रूप से मणिपुर चक्र ओपन करता है और इसके बाद सारे चक्र ओपन करता है। शिव नाम पहले मूलाधार चक्र को ओपन करता है और इसके बाद सारे चक्रों को ओपन करता है। राम नाम जपने से हनुमान जी आपके बॉडीगार्ड बनते हैं और शिव नाम जपने से शिव जी का त्रिशूल आपका बॉडीगार्ड बनता है। जैसे ही आप स्टार्टिंग में राम नाम जपने लगेंगे तो पहले राम जी का सारंग धनुष और तलवार आपके बॉडीगार्ड बनते हैं। वैसे ही शिव नाम स्टार्ट करते ही शिव जी का त्रिशूल और परशु आपका बॉडीगार्ड बन जाते हैं। अगर राम नाम के साधक निष्काम भाव से राम नाम जपने लगे तो धीरे धीरे हनुमान जी आपकी रक्षा करने लगते हैं और इसके बाद स्वयं श्री राम जी भक्त के बॉडीगार्ड बन जाते हैं। वैसे ही शिव नाम जपने से पहले त्रिशूल आपकी रक्षा करता है। अगर शिव भक्त निष्काम भाव से शिव नाम जपने लगे तो धीरे धीरे नंदी उसकी रक्षा करने लगते हैं और बाद में स्वयं महाकाल शिव जी उसकी रक्षा करने लगते हैं। पर ये चीज शिव भक्तों के जीवन में होना रेयर है, क्योंकि शिव भक्त हमेशा सकाम भाव से ही साधना करते हैं। नाम का वास्तविक रस निष्काम भक्ति करने से ही मिलता है। राम नाम सीधे साकेत धाम से आया है और शिव नाम कैलाश धाम से आया है। साकेत धाम के अयोध्यापुरी में राम नाम बहुत फेमस है और कैलाश धाम के महाकालपुरी में शिव नाम बहुत फेमस है। पर शिव नाम महाकालपुरी में सदाशिव लोक से आया है, पर अनफॉर्चुनेटली शिव भक्त वहां जा नहीं पाते। राम नाम जपने से प्रेमानंद मिलता है और शिव नाम जपने से भी प्रेमानंद मिलता है। जो राम नाम सकाम भाव से जपते हैं उनको आनंद थोड़ी देर बाद मिलता है और शिव नाम भी सकाम भाव से जपने से कुछ देर बाद ही आनंद मिलता है। इसलिए नाम जप में सुख ढूंढने वाले निष्काम भाव से नाम जप करें। राम नाम और शिव नाम जपने से पहले आनंद मिलता है और बाद में अनर्थ निवृत्ति, श्रद्धा, निष्ठा, वास्तविक ज्ञान, शांति, आनंद और प्रेमानंद ऐसी सारी स्थितियां प्राप्त होती हैं। अगर आप रोज नाम जप करेंगे तो ये सारी स्थितियां क्रम क्रम से आप में आएंगी। राम नाम और शिव नाम से पहले भगवत साक्षात्कार होता है और बाद में आत्म साक्षात्कार होता है। अगर आप रोज निष्ठापूर्वक इन नामों का जाप करेंगे तो पंद्रह वर्ष में कुछ दिव्य चीजें आपको प्राप्त होंगी। अगर आप ब्रह्मचारी हो तो केवल पंद्रह वर्ष में राम जी या शिव जी के दर्शन हो जाएंगे। अगर आप गृहस्थ हो तो थोड़ी देर बाद भगवान के दर्शन होंगे। ऐसे मित्रों, राम नाम और शिव नाम महाशक्तिशाली है। हालांकि इनके कोई भी नियम नहीं है, आप किसी भी अवस्था में इन्हें जप सकते हैं। फिर भी आप शाम छह बजे किसी एकांत स्थान पे आसन बिछा लें और पीठ को सीधा रखते हुए मिनिमम दो माला तो अवश्य करें। राम भक्त आसानी से निष्काम भक्ति कर लेते हैं, पर शिव भक्त ऐसा नहीं कर पाते। इसलिए शिव भक्त राम भक्तों से कुछ सीखें। अगर आपके कोई डाउट हो तो मुझे पोस्ट टैब में कमेंट अवश्य करें। अगर आपको भक्ति में कुछ दिक्कतें आ रही हैं तो बेझिझक कहें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर अवश्य कर दें। तो आज के लिए बस इतना ही। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। दोस्तों, हम हमेशा सनातन धर्म के बारे में ऐसे ही गुप्त ज्ञान हमेशा लाते रहते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप क्या कर सकते हैं, आप इसे लाइक कीजिए, आप इसे शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ जरूर शेयर कीजिए। और थर्ड बात क्या है कि आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि आपको ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट हमेशा इस चैनल से हमेशा मिलती रहेंगी। इसलिए आप क्या कीजिए, जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो stay blessed, stay awesome and go self made.